तीन हजार वर्षों में वागभट के बात को किसी ने अभी तक नहीं रखा और इतने वैदेराज हमारे इस देश में रहे उन्होंने भी हम तक ये बात नहीं पहुंचाई ये एक बहुती उल्जन पैदा करने वाली बात मेरे मन में आई अब मुझे लग रहा है कि जहां कहीं भी वागभट जी रहे होंगे उनका मन बड़ा दुखी हुआ होगा और वो राजी भाई के शरीर में प्रविष्ट कर गए और आज 21 सदी के वागभट के रूप में हमारे सामने मौजूद हैं मैं आप सबसे आगरा करूंगे तालियों की गड़गराट से उनका स्वागत क परम पूजने साध्वी जी को साधर वंदन महर्शी भागभट जी के सूत्रों पर जो पिछले चार दिनों से चर्चा हो रही है उन सूत्रों में आज मैं आपसे चिकित्सा विशे की बात शुरू करूंगा मैंने आपको सबसे पहले दिन बताया था कि महर्शी भागभट कहते हैं कि जिन्दगी में 85 प्रतिशत बीमारियों को हर व्यक्ती स्वयम ठीक कर सकता है तो अब तक जो मैं बात कर रहा था कल तक वो 85 प्रतिशत वाला हिस्सा था इस मैंसे आपको कोई भी बात ऐसी नहीं लगी होगी जो किसी विशेशगी की मदद से करनी पड़े अब तक मैंने जितना भी आपको बताया है वो सब इतनी सरल और सहज बाते हैं जो आप स्वयम कर सकते हैं आज मैं आपको 15 प्रतिशत वाले हिस्से की बात करूँगा जो बचा हुआ पंदर प्रतिशत हिस्सा है जिसमें किसी विशेशगी की जरूरत है वो वाली बात आप से शुरू करूँगा लेकिन आज आप महसूस करेंगे व्याख्यान खतम होने के बाद कि अरे ये पंदर प्रतिशत भी हम कर सकते हैं बागबट जी की यही खूबी है वो ये मानते हैं कि दुनिया का हर व्यक्ति विशेशग्य हो सकता है और वो ये भी एक जगह लिखते हैं कि मैं अकेला बागबट नहीं मेरे बाद और भी हो सकते हैं वो ये कहते हैं कि जो व्यक्ति भी अपने शरीर का सूक्ष्म अबलोकन कर सके अब्जर्वेशन सूक्ष्म माइक्रो लेवल पे वो सभी विशेशग्य हो सकते हैं तो विशेशगे चिकित्सा के इस तर पर आज मैं उनका एक अध्याए आपके सामने लेता हूँ ऐसे उन्हों जैसे कैंसर है, डाइबिटीज है, अर्थुराइटिस है तो इसमें वो कहते हैं कि भगवान ने प्रकरती ने ऐसी व्यवस्था बनाई है कि विशेश गंभीर रोगों की चिकित्सावी आप बहुत आसानी से सहचता से कर सके उसमें से उन्होंने एक जगे लिखा है कि इस भ्रह्मांड में, पूरी प्रकरती में ऐसी कई चीज़ें हैं जो एक साथ वात, पित, और कफ तीनों को ठीक करने की शक्ती रखते हैं, एक साथ. बहुत कम चीज़ें ऐसी हैं प्रकरती में जो वाद, पित, कफ तीनों को एक साथ ठीक रखें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो वाद को अच्छा रखेंगे कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पित को अच्छा रखेंगे कुछ चीजें ऐसी हैं जो कफ को अच्छा रखेंगे वाद को अच्छा रखने वाली सबसे अच्छी चीज जो आपके घर में है वो है तेल तेल वो जिसमें आप सबजियां बनाते हैं तेल वो जिसमें आप सबजियां बनाते हैं तो सबसे अच्छी चीज वो बोलते हैं कि तेल है, जो बात को हमेशा सम भाव में रखता है, समानता में रखता है, बात को बढ़ने नहीं देता. लेकिन उन्होंने एक शब्द पर जोर दिया है कि तेल का माने शुद्ध तेल, अब ये शुद्ध तेल उन्होंने लिखा साड़े तीन हजार साल पहले, आज के विशलेशन में अगर हम ध्यान दे, तो शुद्ध तेल का माने तेल की घानी से निकाला हुआ सीधा सीधा तेल, बिना कुछ मिलाए हुए सीधा सीधा तेल कोई भी मशीन से निकाला हुआ सीधा सीधा तेल उसमें कुछ नहीं मिलाया मतलब नॉन रिफाइंड तेल अगर आप तेल खा रहे हैं तो बागवट जी का निवेदन है कि आप तेल शुद्ध खाईए माने रिफाइंड तेल मत खाईए डबल रिफाइंड तेल मत खाईए अब आप कहेंगे जी क्यों नहीं खाएं डॉक्टर तो यहीं बोलते हैं कि रिफाइंड खाओ डबल रिफाइंड खाओ तो आपको हिरदय गात नहीं आएगा वगरा वगरा ये जो refine तेल हैं मैंने इनको देखा है कैसे refine किया जाता है आप भी देख लें कभी मौका मिले तो बहुत अच्छा होगा किसी भी तेल को refine करने में 6 से 7 chemical इस्तेमाल होते है और double refine करने में 12 से 13 chemical इस्तेमाल होते है वो सब chemical मनुष्य के द्वारा बनाए गए हैं प्रयोग शाला में भगवान का बनाया हुआ एक भी chemical तेल को refine नहीं कर सकता भगवान का बनाया हुमा ने प्रकरती का दिया हुआ जिसको आप अंग्रेजी में कहते हैं और्गैनिक और्गैनिक एक भी chemical नहीं है जो तेल को साफ कर सके एक भी chemical दुनिया में नहीं जितने भी chemical तेल को साफ करने के लिए उप्योग किये जाते हैं वो सब इन और्गैनिक है और इन और्गैनिक chemicals जगे जगे इस्तेमाल हो रहे हैं, वो सब आपको धीरे धीरे उस तरफ ले जा रहे हैं, जहां आप जहर अपने ही शरीर में पैदा कर दें, इसलिए refined तेल, double refined तेल, गलती से भी मत खाईए, बागवट्टी जी कहते हैं कि जिन्दगी भर वात को ठीक रखना है, जिन्दगी भर, तो वात को ठीक रखने के लिए सबसे सरल चिकितसा वो बोलते हैं, वो तेल का ही है, वो कहते हैं शुद्ध तेल खाईए, शुद्ध तेल माने घानी से निकाला हुआ तेल, अब आपके म गाड़ा होता है चिपचिपा होता है और बास अलग से आती है हम लोगों ने जब शुद्ध तेल पर भारत देश के कुछ वैग्यानिकों की मदद से काम किया एक तरह से कहें रिसर्च किया तो पता चला कि तेल का जो चिपचिपापन है वो उसका सबसे महतुपूर्ण घटक है तेल में बहुत कुछ होता है जैसे मैंने आपको पहले दिन मता है न मिट्टी में माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं कैल्शिम हैं आाइरेन हैं सिलीकोन, कोबर्ट है ऐसे तेल में भी हैं हर चीज में है तो तेल का लिए खाया जाता है वो बचा ही नहीं वो हिस्सा ही गायव हो गया फिर हमने देखा कि तेल में जो बास आ रही है बास वो उसका protein content है तेमें protein बहुत है gen जैसे आपने सुना है दालों में protein होता है दालों में protein सबसे जढ़ा है भगवान का ईश्वर का दिया हुआ दालों के बाद दूसरे नंबर पर जो प्रोटीन सबसे ज़ादा है वो तेलों में है तो आप जो तेल में देख रहे हैं कि उसकी बास है वो बास जो है ना उसका और्गेनिक कंटेंट है प्रोटीन के लिए चार-पांच तरह के प्रोटी तो उसका जो फैटी ऐसेड है वो गायब अब यह दोनों ही चीज़ें गायब हो गई तो तेल नहीं रहा वो पानी है एक तरह से इसलिए बागवट जी ने सूत्र लिखा कि जिंदगी भर वात की चिकितसा अगर आपको करनी पड़ जाए तो बहतर है कि आप शुद्ध ते ज्यादा रोग यह घुटने दुखना से लेकर कमर दुखना हड्डियों में दर्द यह बात के तो रोग है ही सबसे खतरनाक बात का रोग है हर्ट अटेक हिर्दैगात सबसे खतरनाक बात का रोग है पैरलिसिस सबसे खतरनाक बात का रोग है ब्रेन का डेमेज हो जाना तो तो ये खराब से खराब जो रोग आपकी जिन्दगी में है, इन में वात के खतम हो जाने की या वात के पूरी तरह से बिगड़ जाने की भूमिका सबसे बड़ी है. फिर मैंने देखना शुरू किया कि हिंदुस्तान में ये रिफाइंड तेल कब से आये? आसे 50 साल पहले तो कोई जानता नहीं था कि रिफाइंड तेल क्या होता है? ये पिछले 20-25 वर्षों में आये हैं रिफाइंड तेल. कुछ कमपनिया निकली इस देश में, कुछ विदेशों से आई, कुछ हिंदुस्तानी कमपनिया, दोनों ने मिलकर रिफाइंड तेल का चक्कर चलाया. रिफाइंड तेल बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है. अब ये बहुत अच्छा उन्होंने कहा किसी ने माना नहीं. तो डॉक्टरों से कहलवाया. बहुत बड़े-बड़े डॉक्टरों से कहलवाया. जो डॉक्टर अपने मरीजों को कहते हैं कि बैया तेल हमेशा रिफाइंड ही खाना ये वाला तेल लाना वो वाला तेल लाना अलग-अलग ब्रेंड के हैं न सफूला ले आना सन्फलावर ले आना ये ले आना वो ले आना इन डॉक्टरों के साथ मैंने जब वारताएं करना शुरू किया खासकर बंबई के कुछ डॉक्टरों को जो हर समय ये प्रेस्क्रिप्शन के साथ कहना नहीं भूलते कि तेल सफूला का ही खाना या तेल ये ही खाना तो मैंने का डॉक्टर साथ सफूला से आपका क्या रिष् यह सफोला कहां से आ गया हमारे यहां तो नारियल का तेल होता है मुंगफली का तेल होता है तिल का तेल होता है सफोला का तेल यह हिंदुस्तान का तो वो डॉक्टर तो नहीं बताते लेकिन उनकी पत्नियां बताती हैं कि वो सफोला वाला आता है न तो डॉक्टर सहाब को आफ्रीका की सफारी दिखा देता है तो यह है चक्कर सारा कि एक तरह से खिक बैक डॉक्टर साहब प्रत्यक्ष और परोग शुरूब से मिल रही है इसलिए डॉक्टर साहब बार बार कह रहे हैं सफोला का तेल खाना अब यह सफोला का तेल हमने लेकर टेस्ट किया लेबरेटरी में सूरज मुखी का तेल जो अलग-अलग ब्रेंड का है वो टेस्ट किया लेबरेटरी में दिल्ली में All India Institute of Medical Sciences के कई डॉक्टरों को इसमें इंट्रेस्ट हुआ कि बात तो यह गहरी है इसमें काम करके देखना चाहिए तो वो डॉक्टरों ने जो कुछ भी निकाल के दिया है रिसर्च के रूप में है तो बहुत मोटा हिस्सा अगर बात करूं तो बहुत दिन बीठ जाएंगे उसका निसकरश एक वाक्य में बता दे हुआ कि तेल में जैसे ही आप बास को निकालेंगे और उसका चिप-चिप आपन हटाएंगे वो तेल ही नहीं रहता तेल के सारे महतुपूर्ण घटक निकल जाते हैं और डबल रिफाइंड में तो कुछ भी नहीं बचता डबल रिफाइंड तो बिलकुल छूच है कुछ ह ही नहीं उसमें और आप उसको खा रहे हैं तो तेल के माध्यम से शरीर को जो कुछ चाहिए वो मिलता नहीं आप बोलेंगे जी तेल के माध्यम से हमारे शरीर को क्या मिलता है मैं बार बार एक शब्द पर आपको ध्यान लाया HDL High Density Lipoprotein यह तेलों मैंसे ही आता है आपके शरीर में वैसे तो यह लीवर में बनता है लिकिन तेल खाएं तब खाएंगे नहीं तो बनेगा नहीं है तो शुद्द तेल आपके लीवर की मदद से HDL आपके शरीर में बहत्री निस्थती में रहे और यह HDL ही है जो आज की रिसर्च बताती है जो वात को कंट्रोल कर सकत है एक है एक है तो आधुनिक विज्ञान का यह है और साड़े तीन हजार साल पहले के विज्ञान बागवट चकित्सा का तेल यह दोनों एक ही चीज़े हैं तो आप शुद्ध तेल खाएं तो HDL अच्छा रहे HDL अच्छा रहे जिंदगी में हर्टटेक आने की कोई संभावना नहीं आप निसंकोच अपना जीवन बिताइए फिर एक और महत्तु की हमने हमारे कुछ दोस्त लोग हैं इस अभियान में जुड़े हुए उनके उपर एक्सपरिमेंट किये खासकर 36 गड़ में हमारे कुछ मित्र हैं मैंने का भाई आप ऐसा करो चिकित्सा करनी है तो बागवट की करो हाँ ठीक करेंगे तुम डॉक्टर बंद कर दो हाँ बंद भी की ऐसे कुछ लोग एकठे किये और 36 गड़ में यह इसलिए किया कि 36 गड़ भारत में ऐसा एक राज्य है जहां शुद्ध तेल अभी भी मिलता है गाओं गाओं में तेल निकालने वाली घानिया है आसानी से तेल उपलब्द हैं और आसानी से सरसों भी उपलब्द हैं म हमने जिंजिन लोगों को शुद्ध तेल पर लाया उनका ये बंद करा दिया रिफाइंड और डबल रिफाइंड और शुद्ध तेल पर वो आते गए आते गए अभी उनकी इस्तिती यह है कि जब हम उनको डॉक्टर को दिखाते हैं और पुरानी रिपोर्ट लेके जाते ह साल पहले इनकी ये रिपोर्ट थी कॉलेस्ट्रॉल इतना ट्राइगलिसराइड इतना ये इतना ये इतना तो डॉक्टर कहता ये रिपोर्ट में तो आठ दिन के ज़्यादा जिंदा नहीं रहना चाहिए हर्ट अटेक आना ही चाहिए और मरना ही चाहिए लेकिन आप बचे कैसे हैं तो अब रिपोर्ट ये देख लो आज की रिपोर्ट उनको दिखाते तो वो कहते हैं कि मिरेकल है ये मिरेकल कुछ नहीं है चमतकार कुछ नहीं बस एक ही है कि शुद्ध तेल खाया उन्होंने और जो तेल के घटक होते हैं वो भरपूर मात्रा में उनके शरीर को मिले इसलिए उनके ट्राइगलिस्राइड्स लेवल कम हुए कॉलिस्टरॉल लेवल मने VLDL LDL कॉलिस्टरॉल लेवल कम हुए HDL उनका बहुत तेजी से बढ़ा बलड प्रेशर उनका अपने आप कम हुआ हर्ट अटेक आने की जो condition बनी हुई थी वो पूरी तरह से खतम हुई और अब इतना काम करने के बाद मुझे ये confidence हो गया है कि उन में से दो हमारे कारे करता तो ऐसे हैं जिनको हर्ट में भयंकर blockage थे अभी चेक कराएंगे तो blockage भी नहीं मिलेंगे ये आया रिपोर्ट और बागवट जी का देखकर फिर मैंने देखना शुरू किया आप भी जरा पुरानी चीज़ें याद करिए 20 साल पहले की पच्छी साल के हिसाब से वैसे आयउवेद के हिसाब से दोनों अलग कैटेग्री हैं लेकिन के एक एक के लिए मानलें हम किधने बार हम घीम का उप्योग करते दे घरों में शीरा बना रहे हैं हलुआ बना घीके बनना ही रहा है दाल में घी खा रहे हैं रोटियों पे घी खा रहे हैं सबजियों में घी खा रहे हैं और फिर सबजियां तेल में बना रहे हैं आप जरा कलपना तो करिए कितनी जगे तेल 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 कितनी जगे घी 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 और 40 साल पहले मैंने तो नहीं सुना पता नहीं आप आपने सुना मेरे पिता जी को मैं पूछता हूँ कि कितने हर्ट अटेक होते थे तो मेरे पिता जी कहते हैं अपने परिवार में तो एक भी नहीं हुआ शायद आप 40 साल पहले के अपने परिवारों को देखें तो आपको भी पता चलेगा किसी को नहीं हुआ तो जब उतना हम तेल और घी उप्योग कर रहे थे अपने दैनिक जीवन में हमको हर्ट अटेक नहीं हो रहे थे ये पिछले दस बारे वर्षों में क्या ऐसा हो गया जो इतने हर्ट अटेक हो रहे है परसों किसी ने मुझे कहा कि 17 साल के बच्चे ने हर्ट का ऑपरेशन कराया अभी यहां चि खदिस्ति बहुत दिन समझने के बाद पैदा हुई है रिफाइंड तेलों से डबल रिफाइंड तेलों से तो बागवट्ट सूत्र के अनुसार आज में आपको विंती करता हूं कि जिन्दगी भर वात की बीमारियों से अगर बचना है आपको तो तेल शुद्ध खाईए तेल एकदम शुद्ध खाईए अब आपका तुरंत अगला प्रशना आएगा जी चिन्दगी में मिलता नहीं दुनिया में ऐसी कोई चीज नहीं है जो कहीं ना मिले अर्थशास्त्र ये कहता है कि आप डिमांड खड़ी करो हर चीज की सप्लाई होती है जब रिफाइंड और डबल रिफाइंड तेल बिख सकता है तो शुद्ध तेल भी यहीं मिलेगा आप जितने लोग यहां बैठे हैं अगर आप ही आज संकल्प कर लें कि हम तो शुद् गानी लगाओ तो खर्चा बहुत होता था अब तो 20-25 अजार रुपई की छोटी मशीन आती है और उसी मशीन में सब तरह के तेल निकल सकते हैं अलग-अलग मशीन भी लगाने की जरुवत नहीं आप चाहें तो गानी भी लगा सकते हैं वो तो 18-20 अजार की ही आती है बैल से चलने वाली घानी वो अब महंगी नहीं रह गई है और बहुत आसानी से तेल निकलाता है तो इसलिए आप तेल शुद्ध की तरफ बढ़ जाईए और मैं आपको जो रिसर्च कहती है वो कह रहा हूं कि जिस तेल में चिपचिपापन जितना जादा होगा वो आपके रहे हैं वो यह कहते हैं सरसों के तेल का डबा मुह पे लगाओ और जो आख में से आसू तुरंत ना निकले तो समझ लो वो नकली है उसकी इतनी तेज बास आएगी कि हांक से आसू निकली आएंगे नाक चलना आपकी शुरू होई जाएगी वो कहते हैं वो उसके के तरीके आप सब जानते हैं उन्हें बताने की जरूरत नहीं है कि सबजी में कितना तेल डालना डालों में या आपके दूसरे भोजन पकवानों में तेलों का किस तरह से उपयोग करना मैंने ये देखा हिंदुस्तान में कि हमारे यहां तीज तियोहार होते हैं और हर का तेलोपयोग हो रहा है उसके पीछे बड़ा साइंस है बहुत बड़ा साइंस है बहुत बड़ा विग्यान ये है कि जैसे मान लीजे होली के आसपास के तेवहार चैत्र के महिने के तेवहार फागुन और चैत्र के महिने के तेवहार अब फागुन और चैत्र के महिने के त तियुच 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 कौन है माने महर्शियों ने ये देखा कि जीवन के दिनों में माने अगर ठंड के दिन है तो शरीर में क्या प्रकोब जादा है वर्सात के दिन है तो शरीर में क्या प्रकोब जादा है गर्मी के दिन है तो शरीर में कौन सा प्रकोब जादा प्रकोब माने वात्पितकफ ये तो उनको संयमित रखने के लिए कौन सी चीज़ें प्रकरती ने दी हैं तो व्यंजनों में वही चीज़ें डाली गई जैसे अब मैं आपको थोड़ा और इस पश्ट करता हूँ यह बात अमूर्थ है लेकिन अब थोड़ी मूर्थ करता हूँ सर्दी के दिनों में जितने भी तियोहार आप मनाते हैं या जितने भी तियोहारों में आप अपने जीवन को लगाते हैं ये सब तियोहारों में आप देखो भोजन ज्यादा से ज्यादा आपके हिसाब से गरिश्ट होता है preparation कुछ इस तरह के होते हैं जैसे आप तिल खा रहें सर्दी के दिनों में भरपूर तिल खाया जाता है और तिल के तरह तरह के व्यंजन बनाए जाते हैं अगर आप गुजरात में रहते हैं तो अड़दिया खाया जाता, अड़दिया दुनिया का इससे अच्छा शायद कोई पकवान न हो अड़दिया जिसको कहा जाता है उड़त की दाल का बनता है अड़दिया ऐसे ही राजिस्थान के कुछ इलाकों में विशेश पकवान है ऐसे उत्तर प्रदेश के इलाकों में कुछ पकवान है लेकिन अगर महसूस करें तो यह सब भारी है भारी गुरुत है इसमें बागबट जी निएक शब्द इस्तेमाल किया गुरुत वाले पदार्थ माने भारी है आसाuki से नहीं पचते दीरे-दीरे पचते अड़दिया तो आसानी से नहीं पचेẩy आ की चीजें भी आसानी से नहीं पचने वाली हैं लेकिन जिन दिनों में हम ये खा रहे हैं उन दिनों में शरीर के लिए यही अच्छा है कि कोई चीज आसानी से ना पचे धीरे धीरे पचे देर में पचे क्यों अब ये ठंडी के दिन होते हैं तो ठंडी के दिनों में शरीर में पित जो है न थोड़ा कम होता है पित थोड़ा कम होगा वात ज्यादा बढ़ा हुआ रहेगा और कफ सबसे ज्यादा बढ़ा हुआ रहेगा ठंड के दिनों अब कफ सबसे ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो कफ का असर हमारी जठर अगनी पर है अब कफ का असर जठर अगनी पर है तो जठर अगनी भी थोड़ी कम रहती है थोड़ी जो गर्मियों के दुनों में वो भड़कती है उतनी नहीं होती तो अगर आपकी जठर अगनी कुछ क कम हैं कफ के प्रभाव में हैं तो आप भोजन भी ऐसे खाईए जो तुरंत पचने वाले नहीं धीरे धीरे पचने वाले हैं ताकि जठर अगनी उसके साथ मेल कर ले thumbs एसे समंझ लो जठर की mm होती है तो खाया जाने वाला खाना भी कम गती से पचने वाला हो तो बहुत अच्छा है तो सोस समझ कर ये तै किया गया कि सर्दी के दिनों में तिल खाना है सर्दी के दिनों में मुंगफली खानी है सर्दी के दिनों में गुड़ खाना है सर्दी के दिनों में घी सबसे ज़्यादा खाया जाता है और आपने अ महिनों में आते हैं मुंगफली भी नई इनी महिनों में आती है चने भी इन महिनों में नए आते हैं तो अच्छा खाना खाने का समय यही माना जाता है सरदियों का और अच्छा खाना वो जो गुरुत वाला है गुरुत वाला वो जो थोड़ा धीरे-धीरे-धीरे-धीरे पसमाज वाले तो जानते हैं कि बारिष के दिनों के खाने में बहुत रिस्रिक्षन है क्यों जी ऐसा खाना तो आप खाई ही नहीं सकते जिसमें पानी बहुत हो क्योंकि शरीर में ही पानी बहुत होता है उस समय प्रकरती के हिसाब से शरीर चलता है तो बारिश के दिनों में अक्सर आपने सुना है जेन सादू संतों के मूझे के हरा हरा पत्ती का सबजी मत खाओ हरा सबजीयां मत खाओ ये वगरा वगरा हरे पत्ती की सभी सबजीयां बहुत पानी भरी वगरा पानी शरीर में ही पहले से जादा है क्योंकि बारिश में नमी जादा है तो आप जादा पानी के शिकार होंगे जादा पानी भी अच्छा नहीं है कम पानी भी अच्छा नहीं है तो इसलिए सादू संत जो कहते हैं वो भी कुछ विज्ञान के आधार पर कहते हैं बस अंतर इतना ही है कि हमारे दिमाग में क्यों इतना गहरा घुसा हुआ ह कि जब तक क्यों explain कोई नहीं करता हम ना उसकी बात सुनते हैं न मानते हैं तो अपने देश में बागवट जी के अनुसार वात की चिकित्सा जिंदगी भर अच्छी रहे आपकी तो तेल शुद दखाईए ये एक सूत्र अब दूसरा सूत्र वो कहते हैं कि पित्त की चिकित् रहे आपको तकलीफ ही ना आए तो कहते हैं देशी गाय का घी खाईए पित्त को जिंदगी भर सम रखने के लिए अगर कोई एक चीज उन्होंने बताई है सबसे अच्छी वैसे तो उन्होंने सेकड़ों चीजें बताई है सबसे अच्छी तो उसकी ऊपर की श्रिणी में गिनती है घी घी बाने गाय का घी बहस के घी के लिए उन्होंने बोला है लेकिन उन्होंने कहा है कि वो एक ही कैटेगरी के लोगों के लिए है जो कुष्टी लड़ते हैं कुष्टी लड़ते हैं माने पहलवानी करते हैं दंड बैठक लगाते हैं पहलवानी करते हैं वो आपके लिए नहीं है, आप सद ग्रहस्त हैं, ना आपको कुष्टी लड़नी है, ना आपको पहलवानी करनी है, ना आपको दंड बेठक लगानी है, ना आपको रेस जीतनी है, आपको तो जीवन अपना चलाना है ठीक तरीके से, तो आपके लिए है गाय का घी, और पहलवान जो कुष्टी लड़ रहे हैं, अखाडे में दंड बेठक लगा रहे हैं, मुगदर घुमा रहे हैं, वगरा वगरा, इनके लिए है भैस का घी, बागवट जी कहते हैं कि वो अगर गाय का घी खाएंगे तो बीमार पड़ेंगे, और आपने अगर भैस का घी खाया तो आप त जिंदगी बर शांत रखना है, शमित रखना है, समवस्था में रखना है, तो सबसे अच्छी चीज जो उन्होंने बताई है, वैसे तो सहकड़ो हैं, लेकिन मैं सबसे अच्छी चीज पहले बता रहा हूँ, वो कहते हैं, नमबर एक की चीज है कफ को शांत रखने के लिए वो है गुड और अबलिक करके उन्होंने एक चीज बताई है शहद तो वो कहते हैं कि जो शहद खा सकते हैं वो शहद खाएं जो नहीं खा सकते हैं वो गुड खाएं अब आप मैंसे जो जहन सिद्धानतों का पालन करने वाले हैं उनके लिए हैं गुड और जो जहन सिद्धा गई गाहे का घी और तीसरा हो गया गुड़ उल्टे से शुरू करता हूं गुड़ कफ को कैसे शांत रखेगा आधुनिक विज्ञान की जानकरी कुछ मैं आपको इसमें जोड़ना चाहता हूं कफ जब भी बिगड़ता है कफ जब भी बिगड़ता है तो शरीर में एक तत्त स्कंदrenched कि कमी है और फॉस्पोरस का एक छोटा भाई भी आर सेनिक ऑर सीनिक वैसे तो शरीर में न रहे तो अच्छा है क्योंकि जहर है लेकिन बहुत मामूली मात्रा में रहे तो phosphorus को ताकत देता है ये arsenic phosphorus का complimentary है arsenic ये chemistry की बात है अब आप समझ लीजे कि कफ आपके शरीर में बढ़ गया इसका माने phosphorus कम हो गया तो भागवटची ने कितनी कितनी intelligence से चुना गुड़ खाओ हमने गुड़ को जब test किया laboratory में तो उसमें सबसे ज़्यादा phosphorus ही है गुड़ में सबसे ज़्यादा phosphorus है हलांकि उसमें थोड़ा मात्रा में arsenic भी है लेकिन phosphorus उसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में है और गुड़ जो बना है ना किस से बना है गन्ये के रस से तो गन्ये के रस को test किया तो पता चला गन्य के रस में फॉस्फोरस है लेकिन गन्य के रस से ज़्यादा गुड में है गन्य के रस में भी फॉस्फोरस है लेकिन उससे ज़्यादा गुड में है तो क्या किया हमने गन्य के रस को गरम किया तो गरम करने की जो प्रक्रिया है इसमें फॉस्फोरस घटा ही बढ़ा यह पता नहीं क्या अधूत विग्या ने तो बागवट्टी जी ने यह नहीं कहा कि गन्य का रस्पियों उन्होंने का गुड़ खाओ गन्य के रस्प को भी वो कह सकते थे क्योंकि फॉस्फोरस उसमें है लेकिन गन्य के रस्प से जादा बहत्री निस्थती का गुड़ दे सकते हैं आज ही दे सकते हैं हाँ तो आप जो है एक ऐसी स्थती में हैं जहां आपके पास कई चीज़ें उपलब्द हैं उनमें से बागवट्टी जी चुनकर दे रहे हैं कि देखो यह है अब गुड़ बनाने के पहले एक और चीज बनती है जिसको मराठी में कहते हैं काकवी तरल गुड़ कहिए उसको तरल गुड़ राव कहते हैं कई लोग उसको राव राजिस्थान में राव कहते हैं वो यह कहते हैं कि गुड़ और राव में आपके पास अगर चॉइस है तो राव खाईए वो गुड़ से भी ज़्यादा अच्छी है तो राव हमने बनवाई और उसको टेस्ट किया लेबरेटरी में तो गुड़ से बहतरी निस्थती का फॉस्फोरस राब में है तो आपकी जिंदगी का इसको हिस्सा बना लीजे हिस्सा कफ की जिंदगी में तकलीफ कभी भी नहीं आए जो आप राब और गुड़ खाएं यह आपकी जिंदगी का हिस्सा हो जाना चाहिए अब आप पूछेंगे जी कौन सा गुड़ खाएं बजार में कई तरह के गुड़ है एक गुड़ है जो बहुत गोरे रंग का होता है सफेद सफेद होता है जो गुड़ का रंग जितना जादा साफ वो उतना ही बड़ा जहर आप कहेंगे जी ये गुड़ तो बहुती बढ़िया एक तम सफेद ये सफेद रंग के चक्कर में हम बरबाद हो गए है जब से अंग्रेज आए ना हमारे दिमाग में भूद गुज गया हर चीज हमें गोरी चाहिए हर चीज गोरी हर एक रंग सफेद चाहिए हाँ मैं भले चाहने वाला चिककट काला हो उसको गोरी ही चाहिए बागवटी जी कहते हैं कि प्रकरती में आप उसको ध्यान से सुने प्रकरती में जिन चीजों का रंग जितना ज्यादा सफेद है वो उतनी ही आपके लिए अनुकूल नहीं है इसको ध्यान से समझे प्रकरती में ज इन चीज़ों का रंग जतना जादा सर्फेड है वह आपकी अनुकूल नहीं हो द import के लिए बहुत सफेड पहलवां के लिए है आपके लिए नहीं है पहने नहीं होता अच्छे से गन्ने का रस तो हरा हरा ही होता है फिर यह सफेद ही कहां से आई मैं आपको बहुत विनमरता पूर्वक कहता हूँ, यह सफेदी आती है निर्मा वाशिंग पाउडर से, और ज़्यादा सफेदी आती है एरियल से, प्रॉक्टर एंड गेंबल का एरियल, और आपको अब मैं जो कहने जा रहा हूँ, वो आप कभी विश्वास करें या न करें, लेकिन सच यही है, कि गुड़ बनाने वाले आपका जो सफेदी का लालच है ना, सफेदी के प्रती आपका मो, उसको ध्यान में रखते हुए इतना निर्मा डालते हैं, इतना वाशिंग पाउडर उसमें डालते हैं, गन्ने के रसमें, कि वो गुड़ का रंगी बदल जात गुड़ का जो नैचुरल कलर है, वो वही है जो चौकलेट का होता है, चौकलेट आपने देखिए, जिस रंग की चौकलेट है, रंग वही गुड़ का सबसे अच्छा, तो गुड़ खरीदते समय ध्यान रखे, ताबई कलर का, जिसको हम कहते हैं, ताबई कलर, कौपर कलर का जो गुड़ है, वो दुनिया का सबसे अच्छा गुड़ है, तो गुड़ जब लाएं खरीद कर खाने के लिए, तो दुकान वाले को बोल कर लाईए, कि भाई, हमको ये सफेद वाला नहीं चाहिए, तो कहेगा कौन सा चाहिए, तो वो जो काला काला सा, थोड़ा चौक कर आ रहा है, वहाँ फिर संदेशा जाएगा, ये सफेद बंद कर दो, कोई मांग नहीं रहा, कोई ले नहीं रहा, सबको अब वो ही चाहिए, तो गुड़ की सपलाई बदल जाए, ये गुड़ ही खाई, अब मैं जो और गहरी बात पर जा रहा हूँ, बागबटी जी कहते हैं कि दुनिया में गुड़ के अतरिक्त जो मिठाईया हैं, गुड़ के अतरिक्त, वो आपके लिए बहुत अच्छी नहीं है, अब गुड़ के अतरिक्त मिठाई में जरा चले, तो क्या है, चीनी, आज के समय में, बागबटी जी के समय चीनी नहीं थी, इसलिए उन्हों से ही चीनी बनती है और गन्य के रसमे से ही गूर बनता है बस दो अलग-अलग सब्धिताओं का इस में फरक है एक है सब्धिता यूरोप और अमेरिका की जहां से चीनी आई और दूसरी सब्धिताẽ भारत की जहां से गूर आया एक ही रो मिटीरियल है एक ही रो मिटीरियल है चीनी बनाने के लिए भी गन्ने का रसी लगता है गुड़ बनाने के लिए भी गन्ने का रसी लगता है और थोड़ा सा आगे बढ़ है कि एक ही रो मिटीरियल है गेहूं का आटा जिस से रोटी भी बनती है पूरी भी बनती है भी बनता उसी से पाव रोटी भी बनती है और डबल रोटी भी बनती है ठीक है सब बिताओं का अंतर है रो मिटीरियल सेम है गेहूं का आटा वो हिंदुस्तान में भी है वो अमेरिका में भी है वो कनाडा में भी है वो भारत में भी है लेकिन वो गेहूं के आटे से बनाते ह पूरी या पराठा या आधी-आधी बहुत सारी चीजहでं अंतर क्या है जी अंतर प्रोसस का है प्रकरिया का अंतर प्रक्रिया का अंतर है raw material सेम है end product भी सेम है खाये जाने के लिए बन रहा है लेकिन प्रक्रिया अलग अलग है वो रोटी बनाएंगे तो पहले आटे को सडाएंगे ferment करेंगे और आटे को सडा सडा के पुराना पुराना करकर के फिर उसमेंसे पाऊ रोटी ही बनेगी रोटी तो बनने ही पाएगी क्योंकि आटे के fermentation के बाद रोटी बनना मुश्किल होता है और हम आटे को पानी में गूंदेंगे और ततकाल उसकी प्रक्रिया करके रोटी बना लेंगे वो प्रक्रिया नहीं कर पाते क्योंकि उनको कोई सिखाने वाला नहीं कोई university नहीं कोई college नहीं इसी तरह से उनके आट शक्कर में होता है कि गन्ने के रसकों कई देशों में गन्ना उत्पंड होता है ब्राजील में मैक्सिको में बगडर बगर तो वो गन्ने के रसकों प्रोसेस करते करते आपको चाहिए फॉस्फोरस कफ का शमन करने के लिए अब वो ही नहीं चीनी में तो आप जो चीनी खा रहे हैं वो जिस उद्देश्य के लिए खा रहे हैं वो पूर्ती ही नहीं होती और चीनी एक ऐसा केमिकल है अगर मैं ब्लैक बोर्ड लेके चौक पे समझाना शुरू करूँ तो समय थोड़ा जादा लगेगा लेकिन अंतिम बात आप जल्दी समझ जाएं चीनी जब आपके शरीर में जाती है और ये तूटती है हर चीज अंदर जाके तूटती है मानि अब मैंने आप से थोड़े दिन पहले कहा था पता नहीं याद है के नहीं पेट में हमेशा अमल है ठीक है अब पेट में तो अमल पहले से है प्रकरती का दिया हुआ आपने चीनी खाई चीनी में से भी अमल ही निकला तो अमल तो बढ़ गया ना जरूरस से ज़्यादा और ये बढ़ा हुआ अमल अगर पेट में आपके है तो ये खून में भी जाएगा आप इसे रोक नहीं सकते क्योंकि पेट में जो है वो खून में भी जाएगा और खून में अमल बढ़ता ही गया रोज आपने एक चम्मचीनी खाई दो चम्मचीनी खाई तीन चम्मचीनी खाई हर दिन उसमें से अमल निकल रहा है और पेट का अमल भी उसमें जुड़ रहा है फिर निकल रहा है फिर जुड़ रहा है फिर निकल रहा है फिर दस साल का हिसाब निकालो बीस साल का निकालो तीस साल का निकालो आपका दिमाग घूम जाए रोज का अगर दो चम्मच चीनी का हिसाब जोड़ो वैसे तो जो दो चम्मच से जादा ही रहती है एक आदमी की जिन्दगी में चीनी दूद में भी चीनी लेते हैं चाय में भी चीनी लेते हैं दो चम्मच रोज की दो चम्मच माने हो गई लगबग 10 ग्राम के आसपास तो 10 ग्राम चीनी रोज की एक साल में कितनी 10 साल में कितनी 30 साल में कितनी 40 साल में कितनी हिसाब निकालो गए ना तो मरते समय तक एक बोरा चीनी तो कोई भी खा लेता है 100 किलो था अब इतनी चीनी खा के जो एसिड बनेगा वो कहा जाएगा बिचारा आपका किड्नी जितना निकाल सकता है वो निकालने की कोशिश करेगा लेकिन सब नहीं निकाल पाया तो ये रक्त में ही रहेगा और यही एसिड है जो वात के रोग आपको पैदा करे तो इसलिए चीनी और गुड एक ही चीज में से बनने वाली दो मीठी वस्तुएं है लेकिन गुड में क्या है गुड जब आप खाएंगे फासफोरस किसी भी चीज में रहे चार पंड रही रखता है वो उस चीज को माने उसमें एलकलाइन की प्रापरटी ही रहती है तो गुड कितना भी खाएंगे चार ही बनेगा और वो चार पेट के अमलता बढ़ने नहीं पाएगी तो जिंदगी आपकी सुखद और निरोगी होती जाएगी अब इसको और एक तरीके से समझाता हूँ गुड और चीनी पे जब हमने एक्सपरिमेंट किये तो पता चला चीनी को पचाने के लिए पूरे शरीर को वैसी ही ताकत लगानी पड़ती है जैसी ठंडे पानी को पचाने के लिए लगती है पूरा शरीर जुक जाता है तब चीनी जाके पचती है और सबसे देर में पचती है आपने जो दाल खाई है वो पच जाएगी गेहूं पच जाएगा चना पच जाएगा मटर पच जाएगी चीनी सबसे अंत में जाके पचेगे और उसको पचाना पड़ता है लेकिन गुड़ दुनिया में ऐसी अधवुत चीज है जो बनाई हिंदुस्तानियों ने कि गुड़ सब को पचा देता है गुड़ तो सब चीज को पचा देता है चीनी को पचाना पड़ता है मेरी बात समझ में आ रही है आपको गुड हर चीज को पचा देगा खुद ताकत लगा देगा आपने गुड के साथ कुछ भी खाया है वो सब चीजें गुड पचा देगा लेकिन चीनी को पचने के लिए पूरी ताकत लगती है तो चीनी जब पचेगी तो दूसरी चीजों को तकलीफ कर देती है तो इसलिए बहतरी इन है कि गुड खाईए जिंदगी बर कफ के रोग आपको नहीं आएगा फिर अंत में वही सवाल मिलता नहीं जी ये रोना बंद कर दीजे दुनिया में हर चीज मिलती है जहर भी है अमरुद भी है आपको क्या चाहिए और आज की दुनिया है ना आज की दुनिया माने आज का मार्केट माने आज की एकॉनमिक्स वो बायर्स एकॉनमिक्स है कंज्यूमर्स एकॉनमिक्स है Buyers Market है, Consumer Market है माने जो ग्राहक मांग करेगा वोई चीज बजार में टिकेगी ग्राहक मांग ही नहीं करेगा तो वो टिकने वाली ही नहीं है तो आप मांग करना शुरू करो जी गुड़ चाहिए, गुड़ चाहिए, गुड़ चाहिए तो आप में से ही कई लोग खड़े हो जाएंगे बोलो कितना चाहिए मैं कोलापूर जाके आता हूँ गुड़ वाले से बात करके आता हूँ हमारा गुड़ जो है हमें सफेद नहीं चाहिए हमें तो वो वाला गुड़ चाहिए जो काला का कोई कहेगा मैं बिहार जाके आता हूँ गुड़ वाले से बात जहां जहां गुड़ बनने के बड़े केंद्र है बिहार बहुत बड़ा केंद्र है गन्ना होता है करनाटक में बहुत गन्ना है महाराश्ट तो गन्ने का सबसे बड़ा केंद्र है इंदुस्तान में आपका महराश रापके95 पोढ़र पई है आंध प्रदेश में बहुत गन्ना है तमिलनादू में भीकन्ना है जहां जहां गन्ना होता है वहां गुड़ बन देगा आप ले लो उससे वो कहता है जी मेरा गुड़ 15 रुपाई किलो आपको मैं 17 रुपाई किलो ले लूँगा तुम इसमें ये जहर मड़ डालना और वो दो रुपाई किलो आपने जो जादा दिया वो जिंदगी के लिए कोई गटिया सौधा नहीं है बहुत फाइदे का सौधा है तो गुड़ बनाने वाले इस देश में आज भी हजारों की लाखों की संख्या में हैं गाउं गाउं में हैं आप उनसे संपर्क कर लीजे और कोई एक गुड़ का केंद्र ही शुरू कर दीजे आपके आपस में सब लोग कौछ काखवी क्वाइए माने जिसको राब कहते हैं जितना जाड़े का समय है नवंबर दिसम्बर फर जन्वरी फर वरी तक राब भरपूर खा सकते हैं दही में राब खाईए दूद touched me हलूआ राप का बनाईए, गुड का हलूआ बनाईए, गुड दही में खाईए गुड दूद में खाईए अब गुड को दूद और दही में खाने का नियम है वो बागवट जी कहते हैं वो कहते हैं जी दही में मिला के गुड़ खाया जाए दही में मिला के गुड़ खाये दूद में गुड़ कभी मत मिलाईे दूद में गुड़ कभी मत मिलाई दही में मिला के खाये तो दूद में कैसे खाएंगे जी दूद में ऐसे खाएंगे कि पहले गुड़ खा लीजे पीछे से दूद पी लीजे या दूद पी लीजे या पीछे से थोड़ा गुड़ खा लीजे दूद में गुड़ मिला नहीं सकते और दही में कभी भी बिना मिलाए मत खाए आप में से कोई बिहार वाले है ना तो वहाँ पर एक बहुत बढ़िया व्यंजन मिलता है उसका नाम है दही चूड़ा दही चूड़ा ही कहते हैं चूड़ा ये मिथिला में मैंने खाया और ऐसा अद्वुत है जो दुनिया में शायद कहीं न हो मिथिला में एक एरिया है बिहार का करीब 8-10 जिले उसमें आते हैं उन जिलों में जब भी आप जाएं तो मेहमान को वही परोसके लाते हैं तो मैं भी महमान जैसा ही रहता हूँ तो मुझे हर घर में दही चोड़ा मिलता है तो वो दही डाल के लाते हैं उपर से गुड़ डाल के लाते हैं दही के उपर गुड़ रहेगा तो मैंने कई बार कहा कि या लग प्लेट में गुड़ ले आओ तो वो कहते हилась, नहीं नहीं आपको फिर खाना नहीं आता दही चोडा तो पहले मुझे सच में नहीं मालूम था अब जब ये मुझे पता चला बागभट चिकितसा का तुब मेरी अकल में आया कि वो सब बागभट के चेले हैं दही में गुड मिलाके पहले से ही चिवडा पे रखके लाते हैं तो दही में गुड मिलाके ही खाईए अगर आप दही खा रहे हैं तो गुड मिलाके ही खाईए तो दही के कई दोश जो आपके लिए अनुकूल नहीं है वो भी खतम हो जाते हैं और दूद में गुड कभी भी मत मिलाई है। एक जगे तो वो ये कहते हैं कि दूद खाली पी लीजे, गुड आगे पीछे खाली जे, वो ज्यादा बेटर है। तो गुड खाईए, मेरा कहने का मतलब यह है। अब कितने पृपरेशन हैं हमारे घर में। गुड का तिल का पृपरेशन एक है। तिल पट्टी कहते हैं गजक गजक। तो भरपूर गजक खाईए। क्यों खाईए जी तिल है और गुड है। गुड में जो खाईए मने तिल की पट्टी बनाईए गजक बनाईए नहीं तो तिल का लड़ू बनाईए गुड़ के साथ बनाईए फिर इसी तरह से मुंगफली है मुंगफली भी चारी है और गुड़ भी चारी है तो मुंगफली और गुड़ मिलाके वो पट्टी आती है वो खाईए ब परबर भरबूराइए क्योंकि इस समय आपके शरीर को इन्हीं की जरूरत है तो कफ जिंदगी से बहुत दूर रहे से तिल खारें हैं गुड़ का रहे हैं मुझपली खारें हैं कफ बढ़ने की बिल्कुल संभावना नहीं तो जिंदगी में कफ कफ के रोग आने की संभावना नहीं अब जानते कफ का सबसे खराब रोग क्या है मोटापा मोटापा कम करना है तो भरपेट गुड़ खाईए भरपेट तिल खाईए भरपेट मुंगफली खाईए मोटापा भी कम हो जाए आपको डर है ना तिल खाएंगे जी उसमें से तेल है तेल तो है तिल में लेकिन वो HDL वाला LDL वाला नहीं है VLDL ये मोटापा जो है ना वो VLDL और LDL का चक्कर है HDL जैसे ही बढ़ेगा मोटापा अपने आपकम होगा पेट अंदर ही जाएगा आप में से कोई भी मेरे कहने पर तीन महीने एक एक experiment कर लीजें तिल चबा-चबा के खाई ए खाने के बाद तीन महीने के बाद वजन ना पेंगे 8-10 किलो कम मिलेगा आप कम से कम इतना कम मिलेगा खाना खाया खाने के बाद आप सौफ खाते हैं ना सौफ की जगे तिल खाइए और काला खाया तो और जादा वजन कम लेकिन ये इनी चार महीनों में गर्मी में अगर आपने यही तिल खाया तो प्राबलम आएगे बागवटी जी कहते हैं कि तिल खाने का सबसे अच्छा समय वही है जो आज चल रहा है यह फरवरी तक चलेगा तो फरवरी तक और कभी बहुत जादा लिबरल हो तो होली के दिन जाएगी वो क्या आएगी वो में बता दो लेकिन आप ये करके देख लीजे चार चीजों को जादा उपयोग आप करेंगे वजन आपका कम होता जाएगा पेट का अमल कम होता जाएगा घुटनों के अंदर का जो कई बार कहते हैं न डॉक्टर यूरिक एसिड जमा हो गया तिल है गुड है और मैंने एक चीज बोली थी कि अगर आप जैन नहीं है तो शहद है शहद में बागवट जी कहते हैं छोटी मदुमक्खी का शहद बड़ी का नहीं तो शहद लाएं तो उसको पूछ लीजे तो एक हिसा हो गया कफ का अभी दूसरा पित्त का हिसा पित्त क का हमेशा सम रहेगा और जादा घी खाने का जो समय है वो बारिश के दिनों में और ये जो गर्मी के दिन होते न उस समय घी जादा खाईए ताकि पित्त को कंट्रोल करके रख और वात के लिए मैं पहले ही बता चुका हूँ शुद्ध तो अभी ये जितनी बात है आप मतलब नहीं हम तो ऐसे चलें तो ये तीन चीजें अगर आपने देख ली तो बहुत अच्छा है अब थोड़ा आगे चलें अब और दूसरी चीजों पर मैं चलता हूँ कि और कौन-कौन सी चीजें हैं जो आपके आसपास है और आपके वात पित्त कफ तीनों को सम पे लान किसे बड़ा औशडी केंद्र हमारा रशोई हैं और सबसे बड़ा हो रशवी के रशोई घर है सबसे बड़ा ओशबी के रसोई हैं अब दुरभागे से हम रसोई मैं जिनको मसाला क Lake मसाला कुछ नहीं सब औ शवशडी है मसाले का और और शवसपी कांचएं यह मसाला तो ही भारत का नहीं है पहले तो यह बता दू ये अर्बिक शब्द है फारसी से अर्बी में आया अर्भी से हमारे गुज़गया हिंदी में और जग Dell जग़ गुज़गया यह विदेशी आये तो यह शब्द भी आया हिंदुस्तान में सत्रवी अथार्वी शतावदी का साहित जब में पढ़ता हूँ तो जबतक मुगलों का राज्जीरहा तब तक मसाले शब्द का बहुत उप्योग है कि मुगलों के राज्जी के पहले में पुराने पह़सृ ने बहुंदद से जितने लेखक हुए है है न दसबी शतावदी के पहले के कहीं भी किसी ने मसाले शब्द का इस्तेमाल ही नहीं किया हर जगे है तो आउशदी है आउशदी आउशदी जीरा आउशदी धनिया आउशदी ये आउशदी के रूप में हैं तो इनकी जो प्रॉपरटीज हैं रसोई घर की आउशदी ये सब आपके चिकित्सा के लिए हैं अब मुझे समझ में आता है कि हमारे पुराने जमाने की माताएं बहने जो हमारी दादी हैं नानी हैं उन्होंने अपनी अपनी बेटियों को जो कुछ सिखाया सबजी बनाना तो क्या-क्या डालना जीरा चाहिए, धनिया चाहिए, हींग चाहिए मात्रा कितनी कितनी चाहिए वो सब बड़े वैग्याने को और चिकित्सक लोग रहे होंगे क्योंकि रोज हमारे शरीर में वाद पित्त कफ की स्थती सम और असम होती रहती है आप जानते हैं सुबह जो है न वाद जादा होता है शरीर में सुबह सुबह दुपहर को पित्त जादा होता है शाम को कफ जादा होता है तो ये पूरे 24 गंटे में उपर नीचे होता रहता है तो 24 गंटे में जो वाद पित्त कफ उपर नीचे होता रहता है सबजियों में उसी के हिसाब से औशदिया डाली जाती है जैसे दुपहर की सबजी बने दुपहर की तो मेरी दादी को मैंने देखा था कि दुपहर की सबजी बनाएगी तो अजवाइन जरूर डालेगी उसमें और वो ही सबजी रात को बनाती थी तो अजवाइन नहीं डालत बस बात खतम हो गई अब उस समय में भी मान लिया कि ठीक है उसकी माने सिखाया अब जब मैंने काम शुरू किया ये चिकित्सा पर तब मेरे समझ में आया कि अजवाईन जो है पित नाशक है घी के बाद देशी गाय के घी के बाद जो सबसे ज़्यादा पित नाशक दूसरी कोई चीज है तो वो अजवाईन है और दुपहर को पित बढ़कता है आप जानते हैं और वो स्वावा विक्या क्योंकि खाना खाने के लिए पित बढ़कना ही चाहिए तो उस समय अजवाईन डाली जाती है सबजी में क्योंकि दुपहर को ही शरीर को अजवाईन की ज़रूरत होती है पित को सम्पल आने के लिए तो भारत में जादा तर माताएं बहने ये बात जानती है कि दुपहर की सबजी में अजवाईन चाहिए दुपहर का दही है न दही का मठा उसमें भी अजवाइन का बगार लगता है दुपहर की जितनी भी चीज़ें है ज्यादातर अजवाइन ग्रस्त होती है या अजवाइन से बनती है क्योंकि पित्त को समपे रखना है तो आप सोचो जो लोग ये कर रहे हैं वो बिना कहे कितना बड़ा काम कर रहे है हमने उसका वैलिवेशन नहीं किया ये हमारी मूर्ख था हमारे याँ तो एक बहुत बड़ा दुश्करमे इस देश में हुआ है अंग्रेजों के हम गुलाम हो गए तो सब कुछ हम भूल गए अपनी चीज़ है अंग्रेजों ने जो सिखाया वो हमें याद है तो हम जीडीपी का कैलकुलेशन करते हैं अंग्रेजों के फॉर्मूले से जीडीपी निकलता है इस देश का तो मैंने बहुत बार इस देश के अर्थशास्तरियों से पूछा कि जीडीपी में आप विचित्र-विचित्र केलकुलेशन करते हैं जैसे भारत की पुलिस है उस पर जो खर्चा हो रहा है वो जीडीपी का हिस्सा है अगर चोरियां डकैतियां बढ़ी तो पुलिस का खर्च बढ़एगा तो GDP बढ़ेगा और प्रधानमंत्री छाती ठोक के कहेगा मेरे जमाने में GDP 10% से उपर बढ़ गया सो वोट पुलीस का खर्च बढ़ गया मने चोरिया बढ़ गई डकैतिया बढ़ गई watch आट्या चार बढ़ गई अना चार बढ़ गई तो GDP बढ़ गया तो क्या बड़ी बात है कैलकुलेशन ही नहीं है उसका बारस सरकार कोई कैलकुलेशन नहीं करती कि किसी माने एक किलो पापड बना दिये तो GDP बढ़ा के नहीं तो कहते हैं जी मालूम नहीं बढ़ा के नहीं बढ़ा क्योंकि कैलकुलेशन नहीं है किसी माने दाल की बड़ी बना दी पांच किलो दाल क तो GDP बढ़ा के नहीं बढ़ा, आपका मन क्या कहता है, बुद्धी क्या कहती है, बढ़ा के नहीं बढ़ा, किसी ने बढ़ी बना दी, किसी ने पापड बना दिये, किसी ने कुछ बना दिया, किसी ने गोंद के लड़ू बना दिये, किसी ने मावे का कुछ बना दिया, तो GDP तो बड़ी राय लेकिन हम calculate नहीं कर रहें उसको क्योंकि अंग्रेजों के यहां महिलाओं का किया हुआ काम महत्तु का नहीं माना जाता अंग्रेजों के यह जो अंग्रेज जात है ना दुनिया में यह महिलाओं के किये हुए काम को काम ही नहीं मानते आपको मालूम है 2000 साल य आत्मा नहीं मानते हैं यूरोप का सबसे बड़ा दार्शनिक है प्लैटो वो कहता है कि इस्तरियों में आत्मा ही नहीं होती है आत्मा सिर्फ पुरुषों में होती है तो इस्तरी जो करे वो बेकार है पुरुष जो करे वो ही अच्छा है तो उनके यहां से यह कैलकुलेशन ह हमारे यहां आ गया कि इस तुरी कुछ भी करे तो कामी का नहीं तो अंग्रेजों का 200-200 साल जो राज चल गया उसमें हम सब के दिमाग खतम हो गये सोचना विचारना बंद हो गया तो हमने भी वह इमाल लिया मैं अभी इसको बदलना चाहता हूं और मैं यह समझना चाहता हूं और समझाना चाहता हूं कि इस्तरिया जो कर रही है वो किसी डॉक्टर से कम नहीं है बस अंतर इतना है कि डॉक्टर को आप फीस देकर उससे एडवाईज ले रहे हैं हमारी दादी नानी फोकट में वो ये एडवाईज दे रही है धनिया खाओ जीरा खाओ और ये अजवाईन खाओ आपके पेट की गैस खतम हो जाएगे और ये साड़े तीन हजार साल से वैसे का वैसा ही है अजवाईन खाओ तो गैस खतम होती ही है कभी भी आप करके देख लो आप में से किसी को भी बहुत गैस बनती हो पेट में एसिरिटी की तकलिफ हो आज से शुरू कर दो आप खाना खाया तो उसमें ध्यान रखो से काले नमक के साथ तो थोड़ा ऐजवाईन और कालानमक मिला के हर खाने के बाद खाके देख लो तीन दिन में ना आपकी गैस बंदो ऑफ जो biz नहीं हारने को तया यह गारंटी मैं नहीं दे राएं यह गारंटी अजवाईन दे रही है तो कि मेरी गारंटी नहीं है अजवाईन के गारंटे है तो वो कहते हैं बागवटे जी कि पित्त को सम रखने के लिए हमारे रसोई में घी के बाद जो दूसरी चीज है वो है अजवाईन अब तीसरी चीज पर आते हैं पित्त को सम रखने के लिए अजवाईन के बाद जो तीसरी चीज अपने रसोई में हैं वहीन जीरा जीरा दो टरह का एग सफेद और एक काला जीरा सफेद से भी अच्छा है आप एक नियम ध vibrant रख लो मैंने आपसे कल कहा था जिस चीज का रंग जितना गहरा वो उतनी ही अच्छी भगवान की बनाई ऊई मनुष्ए कही नहीं मनुष्य ने तो पेंट भी बना दिया है बहुत गहरे रंका है भगवान की बनाई हुई हर चीज में ये नियम आप देखना कि भगवान की प्रकरती की बनाई जो चीज जितने गहरे रंकी है उसकी क्वालिटी उतनी ही अच्छी है तो जीरा दो है एक सफेद और एक का साला जीरा सबसे अच्छा पित्त को खतम करने के लिए सम रखने के लिए तो आपके रसोई में एक हो गया घी देशी घायका पित्त को खतम करने दूसरा हो गया अजवाइन तीसरा हो गया जीरा और एक चीज हींग हींग तो आप सब समस्ते हैं ना हींग हींग भी भगवान की बनाई हुई है आदमी ने नहीं बनाई हींग के पहाड होते हैं जैसे पत्थर के पहाड होते हैं वैसे हींग के पहाड होते हैं जीरा है अजवाइन है और देशी गाय का घी अब इसके नीचे आता है धनिया दनिया दो तरेका है एक सूखा और एक हरा जब तक हरा उपलब्द है आप खाईए जब नहीं है तो सूखा खाईए दोनों की क्वालिटी एक ही है सूखे धनिये में कोई कमी नहीं आते है आपके मन में ये प्रशन है ना हराइपत्य का धनिया में कुछ ज़्यादा होगा सूखे में कम बिलकुल नहीं है दोनों में बराबर है सूखने के बाद भी उसके गुण धर्म में कोई कमी नहीं अब ऐसी पूरी लिस्ट है मैंने तो वो पूरी लिस्ट देखनी है तो वो किताब हैं आप ले लेना एक स्वदेशी चिकित्सा किताब हमने बनाई है और एक बनाई है गंबीर रोगों की चिकित्सा इसमें ये सूची है और थोड़ी सी अश्टांग हिरदयम के भाग तीन में भी है भाग दो में भी है थोड़ी थोड़ी है थोड़ा आगे बढ़ें कफ की सूची मैंने बताई आपको कफ में सबसे अच्छी चीज है गुड़ गुड़ के बाद दूसरे नंबर पर है शहद जैन है तो शहद मत खाईए ये मेरी भी विंती है आपको क्योंकि नहीं तो मैं पाप का भागीदार बनूँगा जो आप से कहूं कि शहद खाओ और मुझे तो मोक्ष में जाना है तो पाप की गठरी क्यों लादो तो आप जैन है तो बिलकुल शहद मत खाईए अजैन है मने जैन नहीं है तो आप कोशिश करिए कम से कम खाएं ना खाएं तो और भी अच्छा क्योंकि अपने पास शहद का विकल्प है गुड़ जब गुड़ ना रहे तब सोचें इसी तरह कफ को कम करने की और क्या चीज है अपने रसोई में कफ को कम करने की दूसरी जो सबसे अच्छी चीज बताई बागवट जीन है वो है सोट सोट का ही एक दूसरा रूप है अदरक अदरक से अच्छी है सोट कारण क्या है अदरक जब सूख जाता है तब ही सोट बनती है और अदरक का सूखने के बाद गुण बढ़ जाता है हाँ ताजा अदरक है ना उसका गुण जितना नहीं है सूखे हुए अदरक माने सोट का गुण लगभग सौ गुना बढ़ता है इसलिए सोट अदरक से हमेशा अच्छी है तो कफ खतम करने के लिए रसोई घर में एक हुग गया गुण दूसरी हो सोट सोट का ओबलिक अद की सबसे उत्तमो शडी लेकिन पान भी चक्र आएगा कौन सा पान जो गहरे रंग का हर चीज में यह नियम है गहरे रंग का अप उसको ख़़ी देशी पान गहरे रंग का पाँ जिसका रंग बहुत गहरा हरा एकदम काला जैसा हो तो और भी अच्छा ये पान कफ नाशक है बहुत ही जबरजस्त चीज है ये पान और पान और सोट का बेस्ट कॉम्बिनेशन है पान खा रहे हैं तो सोट डालके खा सकते हैं अदरक डालके खा सकते हैं जेन हैं तो सोट खाई ये नहीं हैं तो अदरक खाई पान अदरक सोट और उपर से आया गुड गुड भी मिला के पान में खाया जा सकता है वो आप डालते ना गुलकंद गुलकंद गुल गुलकंद माने क्या है गुलाग के फूल उसकी पंकुडिया उसका तो रस या उसका कुछ प्रिप्रेशन प्रोसेस से ये भी सबसे ज़्यादा कफ नाशक है अब आप देखो जो जो चीजें पान में पड़ रही हैं वो सब कफ नाशक है पान बनाने वाले सब बाग भटके चेले बिना जाने ये काम कर रहे हैं गुलकंद आपको पान में डाल के दे रहे हैं सौफ ये भी कफ नाशक है सौफ फिर उसके आगे मैं बता रहा हूं प्रायोरिटी से सबसे अच्छा कफ नाशक गुड फिर उसके नीचे अब सौफ के नीचे जिसका नबर वो है लॉग लवन कहिए लॉऑंग कहिए और ऐसे ये सूची बढ़ाते जाएं तो इस में करीब सौ च तेल शुद्धे शुद्धेल वातनाशक है और अब जो दूसरी बात में कहने जा रहा हूं इसको मैं संग उपसंगहर के रूप में कह रहा हूं कि जिन चीजों में भी पानी की मात्रा ज्यादा हो वह सभी वातनाशक है जिन चीजों में भी पानी की मात्रा जादा हो वो सभी वातनाशक है जैसे दूद आप जानते हैं दूद में तो सबसे जादा पानी ही है ना दूद को फाड़ के देख लो solid material तो थोड़ा ही निकलता है ना बागी तो पानी ही रह जाता है तो दूद में बहुत पानी है तो जिन चीजों में पानी जादा है बागवट्टी जी ने सूत्र ऐसे लिखा है कि पानी युक्त चीजें जल युक्त चीजें सभी वातनाशक है तो दूद हो गया दूद के बाद दही दही में भी पानी ही है आप जानते है और छाच तो सबसे ज़्यादा पानी वाली है जूस जो आप इस्तेमाल करते हैं सभी जूस वातनाशक है सभी जूस संत्रे का, मुसम्मी का, गन्ने का तो बहुत ही अच्छा है अंगूर का, टमाटर का वगरा वगरा ये सब जूस बातनाशक तो सब तरह के जूस, दूद, दही, छाच ये सब बातनाशक चीज़ें हमारे घरों में हैं अब आखरी चीज, आखरी चीज bahagवट जी कहते हैं कि बातनाशक, पित्ट नाशक और कफ़ नाशक ऐसी चीज़ें दुनिया में एक साथ मिलें हैं बहुत रेर बहुत रेर वो कहते हैं कि बहुत चीज़ें दुनिया में हैं कोई बात का नाश करेगा कोई पित्त का कोई कफ का लेकिन कोई ऐसी चीज़ें भी अपने रसोई में हैं जो तीनों को नाश कर सकते हैं उन में से नमबर एक है आवला फिर दूसरा है हरडे और तीसरा है बहेडा और तीनों मिला के बनता है त्रिफला ये जो त्रिफला है ना बागवट्टी जी इसकी इतनी बढ़ाई करते हैं इतनी प्रशंसा उन्होंने लिखी है कि खाली त्रिफला पर ही उनके 120 से ज्यादा सूत रहे 120 से ज्यादा अकेले त्रिफला पर त्रिफला को इसके साथ खाओ त्रिफला को इसके साथ खाओ त्रिफला को ऐसे खाओ 120 से ज्यादा सूत रहे अकेले त्रिफला पर और वो ये कहते हैं कि ये जो त्रिफला है इसमें सबसे अच्छा फल आवला, फिर बहेडा, फिर हर्डे ये सबसे दुनिया में अद्बुचीज है लेकिन इसकी मात्रा के बारे में उन्होंने जो कहा है वो ध्यान रखिए ज्यादातर लोग त्रिफला इस्तेमाल करते हैं करिए, बहुत अच्छा है लेकिन मात्रा ध्यान रखिए हम क्या करते हैं कि हर बहेडा, आवला, तीनों बरावर मात्रा में मिलाके त्रिफला बनाते हैं वो कहते हैं कि ये उतना उपियोगी नहीं है और हमने करके भी देखा वो कहते हैं कि त्रिफला सबसे अच्छा होता है एक, दो, तीन के अनुपात में पहला है हर, हरडे एक अनुपात दूसरा है बहेड़ा, दो अनुपात और तीसरा है आवला, तीन अनुपात अब इसको मात्रा में कहूं अगर त्रिफला बनाना है तो हरडे लेना सौ ग्राम बहेडा लेना 200 ग्राम और आवला लेना 300 ग्राम तो ये 100-200-300 ग्राम की मात्रा में आप जो त्रिफला चून तयार करेंगे वो कहते हैं ये अद्बुत है वात, पित, कफ तीनों का नाश करता है तीनों का अब वात, पित, कफ तीनों से आप अगर ग्रसित हैं तो आप त्रिफला जरूर लीजिए कैसे लाएं त्रिफला लेने के दो नियम बताए उनों ने एक रात को और एक सवेरे सवेरे का नियम उनका ये है कि सवेरे सवेरे अगर त्रिफला खाएं तो गुड के साथ नहीं तो शहद के साथ गुड या शहद वैसे ही आप तरह कर लीजे जैन है तो गुड अजैन है तो शहद तो सवेरे का त्रिफला खाएं तो गुड या शहद के साथ रात का त्रिफला खाएं तो दूद के साथ या गरम पानी के साथ त्रिफला तो एक ही है न सवेरे भी त्रिफला ही खा रहे है रात को भी लेकिन बागवट्टी जी कहते हैं असर अलग-अलग है दोनों के रात को जो आप त्रिफला खाएंगे दूद के साथ या गरम पानी के साथ तो ये त्रिफला रेचक है रेचक शब दुनों ने इस्तेमाल रेचक माने पेट को साफ करने वाला बड़ी आथ की सफाई करने वाला शरीर के सब अंगों की सफाई करने वाला जाडू लगाने वाला जो व्यक्ति वो रेचक तो कहते हैं रात को अगर त्रिफला आप ले रहे हैं दूद के साथ या गरम पानी के साथ तो ये रेचक है, माने ये एक ही काम सबसे ज़्यादा करेगा कि आपकी कबजियत मिटा देगा कितनी भी पुरानी कबजियत है मिटा देगा चालीस साल पुरानी भी मिटा देगा, रात को, और जो दिन को त्रिफला खाया सबेरे गुड के साथ, तो वो कहते हैं यह पोशक है, एक शब्द है रेचक और एक है पोशक, पोशक माने शरीर को जो कुछ चाहिए, विटेमिन C चाहिए, विटेमिन A चाहिए, विटेमिन D च चाहिए, विटेमिन K चाहिए, या कोई विटेमिन चाहिए, या हमें माइक्रो न्यूफ्रेंट्स चाहिए शरीर को, कैल्शियम चाहिए, आईरन चाहिए, वगरा वगरा, तो शरीर को अगर पोशकता चाहिए, तो त्रिफला सबेरे खाना, और शरीर में आप मानते हैं कि ह सबेरे ही त्रिफला खाओ, स्वस्थ हैं तो, और जो कुछ बीमारियां हैं आपको, तो रात को खाओ, ठीक है, मात्रा ध्यान रखना, एक, दो, तीन, सम मात्रा का त्रिफला बहुत रेर केस में इस्तेमाल होता है, एक या दो ही बीमारी हैं, अभी मैंने एक जगे इस्तेमाल का पूरा शरीर सड़ गया, एक दम सड़ गया, जगे जगे घाओ, जगे जगे, और उसमें से खून निकलता, मवाद निकलता, वो बिचारे इतने परिशान, इतने हैरान, कहां कहां जा जाके, अमेरिका, कनाडा, सब जगे, कुछ इलाज हुआ नहीं, कोई रिलीफ मिलाने कपड़ा भी नहीं पहन सकते, ऐसी इस्तती थी, हमेशा नंगे बदन रहते थे, तो ऐसे ही किसी ने मुझे उनके बारे में बताया, बंबई तो मैं अक्सर जाता रहता हूँ कि राजी भाई एक ऐसे व्यक्ति हैं, तो मैं उनको गया था मिलने और देखने, तो मैंने देख अचा चलो, आप फिर एक काम करो, त्रिफला चून खाओ, बस और कुछ मत करो, तो उन्होंने त्रिफला चून शुरू किया, ये, मैंने बताए, एक, दो, ती, शुरू किया, तीन, चार महिने में रिजल्ट बहुत थोड़ा आया, आया, थोड़ा आया, फिर मैंने का मातर साल उनको हुआ, त्रिफला खाते-खाते, बिल्कुल ठीक है, और पहले से ज़्यादा प्रफुलित है, पहले से ज़्यादा इनर्जेटिक है, आप जानते हैं, रेडियेशन का दुनिया में इलाज नहीं है, ये उधारन मैंने जान बूच के दिया, ऐसे सेकुन उधारन है मेरे पास, रेडियेशन का दुनिया में इलाज नहीं है, लेकिन त्रिफला चून के पास उसका इलाज है, अगर यही त्रिफला चून अमेरिका में हुआ होता ना, यूरोप में हुआ होता, तो अब तक इस पर पेटेंट लेकर करोणों डॉलर कमाई होते हैं, ये हमारे य जो चीजें प्रचंड मात्रा में हमको दी हैं वो उतनी ही कीमती हैं वो प्रकरती की हमारे उपर क्रपा है जो हमारी जरूरत के हिसाब से दी हैं आवले का इतना उत्पादन इस देश में होता है आप जानते हैं बहेडा इतना मिलता है हर्डे इतना मिलता है और लगबग फोक प्राश है न यह त्रिफला चून से कई कई गुना नीचा है कि चवन प्राश पर जितना खर्चा कर रहे हैं उससे बहुत कम खर्चे में आप त्रिफला खाईए चवन प्राश से भी ज्यादा असर तो मेरी आपको आज के लिए यह आखरी सूत्र थी कि आप अपने जीवन मे बात, पित, कफ तीनों को सम रखना चाते तो आवला, हरडे, बहेडा, हरडे, बहेडा, आवला इन तीनों का उप्योग करना सीख लीजे घर में हमेशा इसको डब्बे में बनाके पाउडर के रूप में रख लीजे अब आप कहेंगे इन तीनों को एक साथ खाएं आप अक अगवट्टी जी कहते हैं सर्वत्तम फल यही है आवला, हरडे, बहेडा, दूसरे फलों से कई गुने ज़्यादा ताकतवर यही फल है आवला, हरडे, बहेडा, अब आपको आखरी एक छोटी सी बात कह दू कि आप में से किसी को भी यह तकलीफ है कि आपके शरीर में मेद बढ़ा हुआ है, मेद माने, मास बढ़ा हुआ है, बहुत लोग परिशान है, मोटापा, मोटापा, मेद माने कफ बढ़ा हुआ है, सीधी सी बात, तो आप त्रिफला खाईए, कब खाना है, आपको रात को नहीं खाना है, सबेरे खाना है, जिनको भी मास बढ़ा है, शरीर पर मेद बढ़ा है उनको अगर छाटना है इसको कम करना है तो त्रिफला सबेरे खाना आवला सबेरे खाना आप त्रिफला नहीं खा सकते तो आवला ही खालीजे चार आवले तीन आवले रोज खालीजे आवले को मुरब्बा बना के खालीजे मुरब्बा को और आवले का और त्रिम हो जाएंगे और आवले color के बारे में आज के जो वेज्ञानिक कह रहे हैं आज के वह कहते हैं कि The show नि यह नो इसे अच्छा ऐंटि आक्सीडेंट फलक यह यह थो ही कहते हैं और शरीर में regarding औक्सिडेशन चलता है औक्सिडेशन में उम्र कम होती है शरीर के हर अंग का च्छय होता है तो अगर उम्र बढ़ानी है और अंगों का च्छय बचाना है तो आवले से अच्छी कोई चीज लई देनिक जीवन में भोजन में इसको जरूर धारन करिए बागवटी जी कहते हैं कि जब तुरुक हैं आवले के बारे में तो वह कुछ नहीं कहते हैं , तो 3 महीन लगाता है रगाने के बाद धोड़े दिन चोड़ु देना तीन महीने, तीन महीने 90 दिन खाके थोड़े दिन चोड़ देना, माने 15-20 दिन चोड़ देना, फिर अगले 3 महीने खा लेना, फिर 15-20 दिन चोड़ देना, फिर 3 महीने खा लेना, क्यों कर लेना ऐसा, वो कहते हैं कि ये छोड़ना जरूरी है बीच में, नहीं तो शरीर को नहीं तो छोड़ के खाना अब किसी व्यक्ति के लिए ये छोड़ने का समय है वो तीन महीने से थोड़ा पहले भी हो सकता है जादा भी हो सकता है इसलिए मैंने बीच का बताया तीन-तीन महीने करके छोड़ छोड़ के खाना अब आज के लिए सूत्रित नहीं आगे तो आवला तीन से चार और त्रिफला हमेशा बड़ा टी स्पून एक तो छोटी चम्मच होती है एक थोड़ी बड़ी चम्मच तो एक चम्मच हाँ गुड़ के साथ सुबह नहीं तो शहद के साथ और जिनको रेचक के रूप में उपयोग करना पेट साफ करने के लिए आतों आवला लगबग एक चम्मच लेकिन छोटी चम्मच कैसे खाना है गुड़ के साथ कैसे मिलाएं आवले का चून आपके पास है थोड़ा गुड़ ले लो चून और गुड़ को ऐसे हाथ से मसल दो वो लड़ू जैसा हो जाएगा गुड़ उसको अपने में समा लेगा फिर गुड़ खालो पीछे से थोड़ा दूद पीलो मैंने आपको कहा था कि बागवट्टी जी कहते हैं कि दूद एक ही चीज के साथ पिया जा सकता है वो है आवला क्या कहते हैं पहेड़ा भाग तानी तानी आप ऐसा करिएगा यह प्रदीप भाई की दुकान पे चले या कल यहां मंगवा के थोड़ा रख दीजे पहचान करने के लिए कि हर क्या है बहड़ा क्या है आवला तो आप सब पहचाने जी हरड़ा को कड़का बोलते हैं हरड़ा को कड़का बहड़ा को तानी काई बहड़ा को तानी काई आमला को पाल नली काई आमला को पाल नली का या निली का इसी दे कर दिजे यह त्यम होका यह प्रदीव भाई ने एक सवाल पूछब आए कि अगर हम वजन कम करने के लिए या मास कम करने के लिए खाना चाisel तो दो बार का त्रिफला चुन लाने से अच्छा है, बाजार से आवला लाना, बहेडा लाना, हरडे लाना, कूट पीस के अपने घर में बनाना, क्योंकि बाजार में कई बार बहुत सारी चीज़ें हैं, जो कॉमर्शलाइज हो चुकी हैं, और उनके असर अगर कम हुए तो आप बागव करेंटीज में खाईए भर पेट आंवले के साथ खाईए, त्रिफला के साथ खाईए, कोई तकलीफ नहीं, कोई तकलीफ नहीं है गुड़ खाने में, डाइबिटिक लोग भी गुड़ खा सकते हैं, शुगर ना खाएं, और जूस का क्या करें, डॉक्टर सो कहतें, एक है सुरुक्रोज एक है फ्रक्ट्रोज तो यह जो फल वगेरा की शक्कर है यह फ्रक्ट्रोज फॉर्म की जादा होती है और यह आसानी से डाइजेस्ट होती है गुड़ की भी उसी केटेगरी में आती है तो आप चीनी मत खाये गुड़ खा सकते हैं शहद खा सकते हैं फल खा सकते हैं मीठे कोई भी फल खाने में तकलीव नहीं है वशरते कि दृफलाखाते रहें थोड़ा दृफला लेते जिनको भी डायबिटीज है वह भी ध्रुफला का सेवन करें क्योंकि diabetes मैंने कहा ना बात का रोग है तो बात कम करेगा त्रिफला में तीनों चीज़ हैं जो बात नाशक हैं आवला हरडा वहेडा त्रिफला आपने कहा लेना रात को और सुबक कब लेना चैसे खाने के पहले खाने के बाद रात को तो आप लें पेट साफ करना हो वह जब भी ठीक करने के लिए त्रिफला लें तो रात को लें भगंदर ये ठीक करने के लिए त्रिफला लें तो रात को लें मैंने मेरे कहने का है पेट से जुड़ी बीमारियां ठीक करने के लिए त्रिफला उपयोग करना है तो रात को चमच एक छोटी दूद के साथ य खाने के पहले खहने के नाशते के भी पेढ़े चालीस मिनट नाश्ता करने से 40 मिनट पहले अगर आप या अपने बता कि फिला सिस्रान फीरा एक तो तो ला उसथाला यह क्या प्रोसेस हुआ हाँ यह सवाल थोड़ा टेक्निकल है इसमें हुआ क्या कि जब आमले में हरडा बहेडा और आमले को एक दो तीन की अनुपात में हम रखते हैं तो आवला जादा है आप निश्चत रूप से देखें तीन मात्रा है आवला जादा आवला माने विटेम इसी बढ़ा हुआ है क्योंकि रेडियेशन से वह एक्स्ट्रा होता है तो हमने देखा आवला अगर मात्रा उनके साथ है तो वह काम नहीं कर पा रहा है इतना जब तीन मात्रा का है क्योंकि जो चीज़ पहले से बढ़ी है वह और बढ़ाएगा तो फिर हमने इसको कम कर दि लेने का बड़ाबर मात्रा लेकिन बाकी जो साधरन बीमारियां उनमें एक बड़ाीन एक ढ़ी रहता है क्योंकि आपको कई जगे कैल्शियम की ज़रूरत है विटेमिन की बढ़ा जितने लोग सब्सक्राइब तो बढ़ेशी चीजह से कम हूं तो यह चक्कर है यह थोड़ा टेक्निकल प्रोसेस है आप लेकिन समझ जाएं सरल भाशा में मैंने कोशिश की है बताने की जी in 1992 I went to Rajasthan I studied Jainism I have been following I was 120 kg with top to bottom all diseases today I am standing without any disease I am 66 I am following 100% swamiji's I don't take idli chapatti or sugar, particularly white sugar is nothing but carbon, nothing but carbon, carbon, charcoal कोई कायेगा, the same way the refined oil, nothing but again carbon, asphalt, road के दालेगाना, तार, that is, so what he said, I learned it in Rajasthan, I was 127 kilo, now I am just 49 or 50 kilo, without any disease, from top to bottom, including lung cancer, and mouth cancer, I cured, without any medicine, only by foot, the Swamiji's foot, I have to thank Jainism, but one sorry state, kindly all Jains follow, not attending here, follow you, don't listen, and forget it, all these things, have to go into your heart, and eat healthy, live healthy, thank you, मेरे पास एक कागज में लिखा हुआ प्रशना आया है, छोले की दाल और दही साथ में खा सकते हैं, आप ये देखो, छोला दुईदल है क्या? है, तो नहीं, और खाना है तो तरीका मैंने बताया है, दही गरम करके, बगार लगा के, तो जो भी चीज दुईदल है, उसके साथ दही खाएं, तो बगार लगा के, तब उसकी तासीर गरम होती है, तब ही खाएं, धन्यवाद. बेनों और भाईों, महान रिशी बागभट द्वारा रचित अश्टांग हिर्देम पर आधारित स्वदेशी चिकिस्टा के व्याख्यानों को आपने सुना, राजी भाई ने सुदेशी चिकिस्टा के उपर व्याख्यानों में आपको बताया कि किस तरह से हम अपने स्वस्ट को अच्छा रख सकते हैं, बिना दवा के, बिना डॉक्टर के हम अपना इलाज कैसे कर सकते हैं, यह आपने उनके व्याख्यानों में सुना. आईए अब हम इन व्यक्षानों के आधार पर और बागवट रिशी के द्वारा रचित अश्टांग हिर्द्यम के आधार पर सुदेशी चिकिस्ता के शिवरों में भाग लें और सुदेशी चिकिस्ता के शिवरों में भाग लेकर अपने वात, अपने पित और अपने कफ के वारे में जाने और इन त्रिदोशों के आधार पर अपने शरीर को कैसे स्वस्त रख सकते हैं इसके वारे में जाने इन सोदेशी चिकित्सा शिवरों में हम आपको बताएंगे किस तरह से अपने बात को अच्छा रखें, किस तरह से अपने पित्त को अच्छा रखें, किस तरह से अपने कफ को अच्छा रखें, इन तीनों का संतुलन कैसे अच्छा रखा जाए ताकि हमारा सरीश्वस्त रहे हमारे प्रति दिन के भोजन में हमारे परिवार के भोजन में हम किस तरह का खाना बनाएं हम किस तरह का भोजन तयार करें ताकि वो प्रकर्ति के आधार पर हो इन त्रिदोशों के आधार पर हो ताकि हमारे परिवार का स्वास्त अच्छा रहे भाईयों और भेनों आपने सोदेशी चिकिस्सा व्याख्यान सुना सोदेशी चिकिस्सा के वारे में जाना अब हमारा कर्तब है कि हम अपने सभी जनजन को हभी अपने भाईयों को सभी भारतियों को सोदेशी चिकिस्सा के वारे में बताएं और देश की सेवा करें हम अपने यहाँ पर इस तरह के शेवरों का आयोजन कर सकते हैं, हमको अगर कोई बिमारी है, कोई परेशानी है, कोई सामान ने बिमारियों के बारे में जानकारी चाहिए, तो क्रप्या करके हमारे इस नंबर पर संपर कर सकते हैं, 982520113.